नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल पर स्वागत है। तो साल की much awaited film Devara part one इसी महीने सिनेमा घरों में दस्तक देने के लिए तैयार है। लंबे इंतजार के बाद आखिरकार फिल्म के मेकर्स ने दमदार ट्रेलर रिलीज कर दिया है। एक्शन से भरपूर फिल्म में junior ntr धांसू कैरेक्टर में नजर आ रहे हैं। फिल्म में Janhvi Kapoor और सैफ अली खान भी अहम भूमिका में हैं। और वैसे भी भैया आजकल साउथ फिल्मों का क्रेज नॉर्थ में हमारे बहुत ही ज्यादा है। महीनों से तेलुगु फिल्म devara part 1 की रिलीज का इंतजार हो रहा था। कोरताला शिवा के डायरेक्शन में बनी देवरा में सुपरस्टार junior ntr, Janhvi Kapoor और सैफ अली खान भी लीड रोल निभाते नजर आएंगे। जब से देवरा की अनाउंसमेंट हुई थी तभी से लोगों को इस फिल्म की रिलीज का इंतजार था। बॉलीवुड में छह साल से स्ट्रगल कर रही Janhvi Kapoor इसी फिल्म से तेलुगु इंडस्ट्री में डेब्यू कर रही हैं। देवरा के गानों में junior ntr और Janhvi Kapoor की केमिस्ट्री लोगों को खूब पसंद आई थी। अब तो भैया फिल्म का ट्रेलर भी रिलीज हो गया है। junior ntr और Janhvi Kapoor की फिल्म देवरा, जिसका दर्शकों को काफी लंबे समय से इंतजार है, फिल्म के गाने और टीजर ने पहले ही दर्शकों के दिल में फिल्म को लेकर उत्साह बढ़ा दी थी। अब जाकर दर्शकों को फिल्म के रिलीज का इंतजार है। केवल फिल्म के रिलीज से पहले ही मेकर्स ने devara part 1 की एक छोटी सी झलक दर्शकों के सामने पेश करते हुए देवरा का ट्रेलर फाइनली रिलीज कर ही दिया है। तो चलिए आज इस वीडियो में devara part 1 का ट्रेलर का रिव्यू करते हैं। और वैसे भी भैया ट्रेलर रिलीज होते ही सोशल मीडिया पर छा गया है। फैंस को देवरा का ट्रेलर काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। junior ntr का एक अलग ही अंदाज दर्शकों को फिल्म में देखने को मिल रहा है। एक्शन से भरपूर है देवरा का ट्रेलर। खून खराबा, रोमांस, हर एक चीज देवरा के ट्रेलर में भर भर कर देखने को मिला है। विलेन की भूमिका में सैफ अली खान भी काफी जच रहे हैं। devara movie के ट्रेलर में दर्शकों को खचाखच नरसंहार देखने को मिला है। फिल्म के ट्रेलर की शुरुआत में ही खून खराबा दिखाया गया है, जब एक शख्स पूछता है कि आखिर कौन थे वो लोग, न जात न धर्म, डर जरा सा भी नहीं। जिन आंखों ने डर जरा सा भी देखा था आज डर से भरी हुई थी। बहुत लंबी कहानी है, समुद्र को लाल करने वाले हमारे देवरा की कहानी। आदमी में जीने का जज्बा होना चाहिए। देवरा को मारने के लिए सैफ अली खान करते हैं षड्यंत्र। फिल्म में junior ntr का डबल रोल देवरा और उसके बेटे का, जहां देवरा बेखौफ वहीं उसका बेटा डरपोक। अब कैसे लड़ेगा देवरा का बेटा सैफ अली खान से। junior ntr की ये फिल्म देवरा दो भागों में बनेगी, जिसका पहला पार्ट यानी devara part 1 इस साल दशहरा के अवसर पर यानी 10 अक्टूबर 2024 को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली थी। लेकिन आज धर्मा प्रोडक्शन ने देवरा का रिलीज डेट से पर्दा उठा दिया है और दशहरा पर आलिया भट्ट की फिल्म जिगरा रिलीज होगी, तो वहीं junior ntr की देवरा 27 सितंबर को रिलीज होगी। ट्रेलर में दिखाया गया है कि जिस जगह पर सैफ का किरदार और उसके आदमी रहते हैं वहां डर का कोई अस्तित्व नहीं है, लेकिन junior ntr के किरदार के आने से सब कुछ बदल जाता है। वह समंदर पर जहाजों के साथ हो रही लूटपाट और हत्याओं के कारण सैफ से हाथ मिलाते हैं, लेकिन सैफ देवरा को ही खत्म करने की प्लानिंग करते नजर आते हैं। लोगों का इतना खून बहता है जिससे समुंदर भी नीले से लाल हो जाता है। वहीं Janhvi Kapoor के किरदार का junior ntr के साथ लव एंगल दिखाया गया है। बाकी जैसा कि मैंने पहले ही वीडियो में बताया कि Janhvi Kapoor की ये तेलुगु फिल्म एक डेब्यू फिल्म है उन्हें लगता है कि इस फिल्म से उनकी घर वापसी भी है। इस फिल्म में junior ntr का डबल रोल है, वो भी मैंने बता ही दिया है। बाकी ये फिल्म भैया तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी में रिलीज होगी। बाकी आप इस मूवी के लिए एक्साइटेड हैं या नहीं, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।